कोई भी चंद्र ग्रहण तब लगता है जब सूर्य और चंद्रमा के बीच में पृथ्वी आ जाती है और इस बार जो चंद्र ग्रहण है वो तुला राशि में लगने जा रहा है। ये चंद्र ग्रहण बहुत ही खास रहने वाला है क्योंकि इस बार का ये ग्रहण एक सौ उनतालीस साल बाद बुद्ध पूर्णिमा के अवसर पर लगने वाला है, क्योंकि इसी दिन बुद्ध पूर्णिमा और वैशाख पूर्णिमा भी है। और धार्मिक दृष्टि की अगर बात करें तो ग्रहण की घटना को बहुत ही अशुभ माना जाता है। हालांकि ये एक खगोलीय घटना भी होती है। ग्रहण के समय कुछ खास सावधानियां जरूर बरतनी चाहिए ताकि ग्रहण का कोई भी अशुभ प्रभाव शरीर या मन पर ना पड़ सके। साल का पहला चंद्र ग्रहण उपछाया चंद्र ग्रहण रहेगा, जो कि 5 मई शुक्रवार और 6 मई शनिवार के बीच में लगेगा, यानी कि 5 मई की मध्यरात्रि को लगेगा। रात 12 बजे के बाद से नई तिथि प्रारंभ हो जाती है और ये ग्रहण अगली तिथि तक जारी रहेगा। तो इस तरह से साल का पहला चंद्र ग्रहण प्रारंभ होगा 5 मई शुक्रवार की रात आठ बजकर पैंतालीस मिनट से और 6 मई को एक बजकर पाँच ए एम पर समाप्त हो जाएगा। चंद्र ग्रहण का सूतक काल 9 घंटे पहले प्रारंभ हो जाता है, तो 5 मई शुक्रवार की सुबह ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट से इस ग्रहण का सूतक काल प्रारंभ हो जाएगा, जो कि ग्रहण की समाप्ति के साथ ही समाप्त भी हो जाएगा। जब भी चंद्र ग्रहण लगता है तब ग्रहण की समाप्ति के बाद चंद्र देवता को अर्घ देकर चंद्र देवता की पूजा करके चंद्र देवता के मंत्र का जाप किया जाता है और ग्रहण के बाद कुछ ना कुछ दान दिया जाता है ताकि ग्रहण के हर अशुभ प्रभाव से बचा जा सके। साल का पहला चंद्र ग्रहण दिखाई देगा हिंद महासागर, अंटार्कटिका, अटलांटिक, एशिया के कुछ हिस्से, दक्षिण पश्चिमी यूरोप, अफ्रीका और प्रशांत महासागर में। साल का पहला चंद्र ग्रहण उपछाया चंद्र ग्रहण रहेगा, जो कि हमारे देश में दिखाई नहीं देगा। ऐसे में हमारे देश में इस ग्रहण का सूतक काल भी प्रभावी नहीं रहेगा। सूतक काल के समय जिन जिन कार्यों की मनाही होती है वो सभी काम आज के दिन आप कर सकते हैं। ग्रहण जब दिखाई देता है तभी उसका सूतक काल भी मान्य होता है। इस बार साल 2023 में लगने वाले 4 ग्रहणों में से केवल एक ही ग्रहण हमारे देश में दिखाई देगा, जिसका सूतक भी मान्य होगा और सूतक संबंधी सभी नियमों का पालन भी किया जाएगा। साल का दूसरा चंद्र ग्रहण 28 अक्टूबर शनिवार और 29 अक्टूबर रविवार की रात को लगने वाला है, जो कि खंडग्रास चंद्र ग्रहण रहेगा और इस दिन शरद पूर्णिमा यानी कोजागर पूर्णिमा भी है। साल 2023 का दूसरा और आखिरी चंद्र ग्रहण लगेगा 28 अक्टूबर की मध्यरात्रि 12 बजे के बाद, यानी कि 29 अक्टूबर को एक बजकर पाँच ए एम से लेकर दो बजकर चौबीस मिनट तक, यानी कि 28 और 29 अक्टूबर की मध्यरात्रि का ये समय रहेगा। रात के समय ही ग्रहण लगेगा और रात के समय ही कुछ ही घंटों में समाप्त भी हो जाएगा।
और ये चंद्र ग्रहण हमारे देश भारत में भी दिखाई देगा, इसलिए हमारे देश भारत में इस ग्रहण का धार्मिक प्रभाव भी रहेगा और सूतक काल भी मान्य होगा। ये इस वर्ष का एकमात्र ऐसा ग्रहण है जो कि हमारे देश में दिखाई देगा। साल के दूसरे चंद्र ग्रहण का सूतक काल 28 अक्टूबर की शाम चार बजकर छह मिनट से प्रारंभ हो जाएगा और इस समय से मंदिरों के कपाट भी बंद कर दिए जाएंगे। मूर्ति पूजा या मूर्तियों का स्पर्श इस समय से चंद्र ग्रहण की समाप्ति तक वर्जित माना जाएगा। जब चंद्र ग्रहण मध्यरात्रि से प्रारंभ होकर मध्यरात्रि में ही समाप्त होता है, तब ग्रहण का स्नान दान अगले दिन सुबह सूर्योदय से पहले करना ज़्यादा सही रहता है। आप स्नान सूर्योदय से पहले करके चंद्र देवता को अर्घ्य भी दे सकते हैं और दान आप चाहें तो अगले दिन फिर किसी भी समय दे सकते हैं। अब जानिए कि चंद्र ग्रहण के दौरान क्या करें क्या ना करें। चंद्र ग्रहण के दौरान क्रोध नहीं करना चाहिए। इस समय भोजन करना भी वर्जित माना जाता है। चंद्र ग्रहण के दौरान किसी भी सुनसान जगह पर या शमशान भूमि के पास नहीं जाना चाहिए, क्योंकि इस दौरान वातावरण में नकारात्मक शक्तियां बहुत ज़्यादा प्रभावी रहती हैं। किसी भी नए काम की शुरुआत ग्रहण के समय नहीं करनी चाहिए। खासकर गर्भवती महिलाओं को ग्रहण के समय घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए। इस समय खाना पकाने या खाने से बचना चाहिए। नुकीली धारदार वस्तुओं का प्रयोग करने से भी गर्भवती महिला को बचना चाहिए। ग्रहण के समय क्या करना चाहिए? तो चंद्र ग्रहण के दौरान सिर्फ भगवान के मंत्रों का मानसिक जाप करना चाहिए, जो कि 10 गुना फलदायी बताया जाता है। चंद्र ग्रहण के बाद शुद्ध जल से स्नान करके गरीबों को कुछ दान देना चाहिए। ग्रहण के बाद पूरे घर को शुद्ध करना चाहिए। घर में गंगा जल छिड़कना चाहिए। ऐसा करने से घर की सभी नकारात्मक शक्तियां दूर हो जाती हैं। अगर घर में कोई पुरानी झाड़ू हो तो उसे ग्रहण की समाप्ति के बाद घर से बाहर फेंक देना चाहिए। ग्रहण के समय गायों को घास, पक्षियों को अन्न, जरूरतमंदों को वस्त्र दान देने से कई गुना पुण्य प्राप्त होता है। अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा।